हेलो दोस्तों, कुक विद NEERAJA में आपका स्वागत है। तो गर्मियों का मौसम आते ही कुछ ठंडा खाने का या पीने का मन ज़रूर करता है, जिससे कि हमारा दिमाग भी शांत रहे और मन भी अच्छा रहे। तो आज हम बनाएंगे summer special drink, दो तरह की, और वो भी दो मिनट में बनकर तैयार होने वाली। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। और बनाने से पहले मेरे वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए ड्रिंक बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे वाटरमेलन की ड्रिंक। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी वाटरमेलन, जिसको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो इसे हम ग्राइंडिंग जार में ऐड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे वाइट नमक। नमक आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे पुदीने की कुछ पत्तियाँ। इससे क्या है, मिंट का जो फ्लेवर आएगा वो काफ़ी अच्छा आएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच चीनी, और हम इसमें दो आइस क्यूब्स डालेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। तो पानी अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एकदम चिल्ड पानी का यूज़ किया है ताकि हमारी जो ड्रिंक है वो ठंडी ठंडी बनेगी। तो चलिए अब हम इसे ग्राइंडिंग जार में इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो चलिए हम इसका जूस निकाल लेते हैं फटाफट से। तो ये देखिए हमने यहाँ पर इसका जूस बनाकर रेडी कर लिया है। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम चलनी से छान लेंगे ताकि इसमें जितने भी सीड्स हैं वाटरमेलन के वो चलनी में ही रह जाएंगे। तो इस तरीके से हमने इसमें निकाल लिया है। अब हम इसे चम्मच से फटाफट से इसको छान लेते हैं ताकि जिसका इतना जितना भी जूस है इसका वो इसमें बाउल में निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको पूरी तरीके से छान लिया है। अब आपको इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने इसमें पहले से ही पानी ऐड कर लिया था। सर्व करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक ग्लास, इसमें हम काटेंगे वाटरमेलन के कुछ टुकड़े ऐड करेंगे दो चम्मच। अब हम इसमें ऊपर से ऐड करेंगे आइस क्यूब्स। तो मैंने यहाँ पर आइस क्यूब्स ले लिए हैं, इसमें ऐड कर दिए हैं। और जो हमने जूस तैयार किया था उस ड्रिंक को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से हम ऐड कर देंगे और उसके बाद में हम वाटरमेलन के कुछ टुकड़े ऊपर से कर देंगे ताकि हमारी जो ड्रिंक है वो देखने में काफ़ी अच्छी लगेगी और कुछ अट्रैक्टिव लगेगी, ताकि हम अपने मेहमान को जब देंगे तो वो काफ़ी खुश हो जाएंगे और देखने में भी अच्छी लगनी चाहिए। तो चलिए अब हमने ये ऊपर से टुकड़े डाल दिए हैं। अब इसमें पुदीने की ऊपर से इस तरीके से इसको सजा देंगे। तो देखिए हमारी ये ड्रिंक बनकर रेडी हो गई है। तो इसी प्रोसेस से हम अपनी दूसरी ड्रिंक बनाना तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं कच्चे आम की दो कच्चे आम कटे हुए। अब हम इसमें ऐड करेंगे पुदीने की कुछ पत्तियाँ, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच काला नमक और दो बड़े चम्मच हम ऐड करेंगे इसमें चीनी। इससे क्या है, खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा। और दो आइस क्यूब्स हम इसमें ऐड कर देंगे और चिल्ड पानी आधा कप हम इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए अब हम इसे ग्राइंडिंग जार में पीस लेते हैं और इसका जूस तैयार कर लेते हैं। तो चलिए हम इसे जूस तैयार कर लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका जूस बनकर रेडी कर लिया है। तो अब हम इसे छान लेंगे। तो हम एक बाउल लेंगे और इसमें एक चलनी लगाएंगे और इस तरीके से हम इसे छान लेंगे। इससे क्या होगा, हमने जो भी चीज़ें डाली हैं वो एकदम हमारा परफेक्ट जूस बनकर रेडी हो जाएगा, नीचे निकल जाएगा और जो ऊपर से जितना भी इसमें मोटा मोटा जो भी रह जाता है पल्प वो अलग हम कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने छान लिया है और अब हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड कर देंगे क्योंकि ये थोड़ा सा खट्टा भी रहता है, तो हमने इसमें पानी थोड़ा कम यूज़ किया था तो हमने इसमें पानी ऐड कर दिया है। अब हम इसे सर्व करते हैं एक गिलास में। तो यहाँ पर हम सबसे पहले आइस क्यूब्स ऐड करेंगे, पुदीने की कुछ पत्तियाँ डालेंगे और अब हम इसमें डालेंगे काला जीरा भुना हुआ, आधा चम्मच चाट मसाला और अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने ड्रिंक रेडी की थी उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और पुदीने की पत्ती से गार्निश कर देंगे। तो देखिए हमारी जो दोनों ड्रिंकें बनकर झटपट से तैयार हो गई हैं और ये पीने में भी काफ़ी अच्छी लगती हैं और आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए और मुझसे कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।